मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी ने आज राजधानी देहरादून में दसवीं और बारहवीं की परीक्षा में उत्तीर्ण मेधावी छात्र छात्राओं के सम्मान समारोह कार्यक्रम में प्रतिभाग किया। इस कार्यक्रम में मुख्यमंत्री ने राज्य सरकार की ओर से चौरानवे मेधावी छात्र छात्राओं को सम्मानित किया। मुख्यमंत्री ने सभी मेधावियों को संबोधित करते हुए कहा कि उन्हें गर्व का अब अनुभव हो रहा है कि वे प्रदेश के उन सर्वश्रेष्ठ बच्चों से मिल रहे हैं जिन्होंने अपनी प्रतिभा के बल पर ये दिखाया है कि शिखर पर जाने के लिए एक स्पष्ट उद्देश्य होना चाहिए। उन्होंने कहा कि जीवन में कठिन परिश्रम का कोई विकल्प नहीं होता है। कार्यक्रम में उपस्थित शिक्षा मंत्री डॉक्टर धन सिंह रावत ने कहा कि शिक्षा के क्षेत्र में गुणात्मक सुधार के लिए राज्य में तेजी से प्रयास किए जा रहे हैं। देश की रैंकिंग में प्रदेश के पाँच विश्वविद्यालयों के नाम शामिल हैं। भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान रुड़की ने आनंदमय दीक्षांत समारोह 2023 धूमधाम से संपन्न किया। इस गरिमामय समारोह की शुरुआत छात्रों द्वारा कुल गीत गाकर हुई। समारोह में कुल एक हजार नौ सौ डिग्री प्रदान की गई, जिनमें एक हजार सतहत्तर स्नातक, छह सौ पचासी परास्नातक और एक सौ चौवन पीएचडी के छात्र शामिल हैं। समारोह में भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान रुड़की के निदेशक प्रोफेसर के के पंत द्वारा छात्र को उपाधि एवं पदक प्रदान किए गए। इस अवसर पर प्रोफेसर के के पंत ने बताया कि इस बार पिछले बार की तुलना में अधिक महिलाओं ने डिग्रियां प्राप्त की हैं और वह शोध के क्षेत्र में भी आगे आ रही हैं। उन्होंने कहा कि नई शिक्षा नीति में सरकार ने शोध और विकास पर अधिक जोर दिया है। साथ ही इसके लिए विशेष बजट का भी प्रावधान किया गया है।
वन थाउजेंड सेवेंटी सेवन जो थे अंडर स्टूडेंट्स हैं और हंड्रेड फिफ्टी फोर जो हैं पीएचडी डिग्रीज दी गई। और इस बार जो खासियत जैसे हम गर्ल्स या विमेन सशक्तिकरण की जो बात कर रहे हैं तो इस बार पिछली बार की तुलना में, पिछली बार हमारे जैसे सत्रह परसेंट महिलाएँ थी, इस बार वो उन्नीस परसेंट हुए तो बड़ा है हमारा महिलाओं का जो भागीदारी है।
गोल्ड मेडल प्राप्त करने वाली बीटेक की छात्रा काव्या सक्सेना को राष्ट्रपति अवार्ड से सम्मानित किया गया। उन्होंने इस पर प्रसन्नता व्यक्त करते हुए कहा कि उन्हें शिक्षा के साथ साथ अन्य स्तर पर भी काम करने और सामाजिक दायित्व को पूरा करने पर ये पुरस्कार मिला है।
मुझे अवार्ड मिला है the President of India Doctor Shankar Dayal Sharma gold medal. This is for सारी ऑलराउंड परफॉर्मेंस और कंट्रीब्यूशन टू सोशल सर्विस. मुझे हाईएस्ट सीजीपीए के लिए Anand Kumar Jain department gold medal भी मिला है और मुझे बेस्ट बीटेक प्रोजेक्ट का भी अवार्ड मिला है, जो हमने अपने आखिरी सेमेस्टर और आखिरी ईयर में ख़त्म किया था।